Hello students, welcome to Magnet Brains. हम अपनी class 11 की बुक पढ़ रहे हैं Aaroh, Aaroh भाग एक। तो इस Aaroh भाग जो हमारी पुस्तक है ये हमारे दो खंडों में विभाजित है, गद्य खंड और काव्य खंड। तो शुरू के जो 10 चैप्टर हैं वो हमारे गद्य खंड के हैं, उसके बाद हमारे काव्य खंड है। तो पहला चैप्टर नमक का दरोगा हम पढ़ चुके हैं और सेकंड चैप्टर हमारा है मिया नसरुद्दीन। तो मिया नसरुद्दीन से पहले हम जान लें कृष्णा सोबती जी के बारे में, जो इसकी राइटर हैं। ये इन्होंने जो है एक शब्द चित्र प्रस्तुत किया है। शब्द चित्र मतलब प्रस्तुत करने का क्या होता है कि हम शब्दों के द्वारा किसी व्यक्ति का चित्र यानी व्यक्तित्व, दोनों चीजें ही हम प्रस्तुत कर दें किसी के सामने। यहाँ पर किसी से कोई चित्र नहीं बनाएंगे, हम पेंसिल से कोई ड्राइंग नहीं करेंगे, समथिंग कुछ नहीं करेंगे, लेकिन अपने शब्दों के माध्यम से हम ऐसा वर्णन करते हैं जो सामने वाला व्यक्तित्व है वो उसको एक देखने लगता है कि वो कैसा दिख रहा है। तो ये जो हमारा संग्रह कृष्णा सोबती का है, ये हम हमशत इनका एक संग्रह है, उसमें से संकलित किया गया, मतलब उसमें से लेके हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है। ये ये शब्द चित्र है मिया नसरुद्दीन जी के बारे में, जो नानबाई हैं। बहुत से तरह की नान बना लेते हैं और उनको अपने इस हुनर पर गर्व है कि उनको इतना अच्छी चीज आती है। तो उनके बारे में पढ़ते हैं, समझते हैं कि कैसे उन्होंने ये सब चीजें हमारे सामने प्रस्तुत करी है। तो ये जो दिया है कि इसमें दिखाया गया है कि एक व्यक्ति उनके बारे में जानने वाली हमारी जो लेखिका है वो जानने जाती है उनके बारे में। मिया नसरुद्दीन शब्द चित्र हम हमशत नामक संग्रह से लिया गया है। इसमें खानदानी नान मिया नसरुद्दीन के व्यक्तित्व, रुचियों और स्वभाव का शब्द चित्र खींचा गया। तो हमने आपको बताया था कि यहाँ पर शब्द चित्र बनाया जा रहा है, मतलब शब्दों के द्वारा उस व्यक्ति के बारे में एक चित्र खींचा जा रहा है। मिया नसरुद्दीन अपने मसीहाई अंदाज में रोटी पकाने की कला और उसमें अपनी खानदानी महारत बताते हैं। अब यहां पर क्या इन्होंने बताया कि मसीहाई अंदाज में रोटी बनाना, मतलब हम जब रोटी बनाते हैं तो जैसे लगता है हम खुदा हो जाते हैं, इस तरीके से हमारी रोटी के अंदर हम जब बनाते हैं तो उसी में हम रम जाते हैं, उसके अलावा हमें कुछ सूझता नहीं है। इस तरीके से जो है हम उनको लेकर आते हैं। वे ऐसे इंसान का प्रतिनिधित्व करते हैं जो अपने पेशे को कला का दर्जा देते हैं और करके सीखने की असली हुनर मानते हैं। यानी कि जो उनका पेशा है, यानी पेशा क्या है, रोटियां बनाना, तरह तरह की नान बनाना, तो उसको वो सिर्फ पेशा नहीं मान रहे हैं, उसे क्या मान रहे हैं, कला है, हुनर है। ये हर किसी को नहीं आ सकता और ये हुनर आप जब तक करेंगे नहीं तब तक आप सीखेंगे नहीं। बात ये हो जाती जैसे बच्चा है, आप उसको का खा गा घा कितना भी पढ़ा लो, लेकिन वो लिखना तब तक नहीं सीखेगा जब तक हाथ में पेंसिल पकड़ेगा नहीं, उसे कॉपी पे चलाएगा नहीं और उससे एक लाइन खींचेगा नहीं। जब तक वो ऐसा नहीं करेगा उसे वो लिखना नहीं आएगा। उसी तरीके से यहाँ पर मिया नसरुद्दीन का मानना है कि जब तक आप हाथ को खराब नहीं करेंगे, आटा गूंद के उनसे लोइयां बना के नान नहीं बनाएंगे, तब तक आप ये हुनर नहीं सीखेंगे। एक बार बनाएंगे गलती होगी, दो बार बनाएंगे, धीरे धीरे आपको पता चलेगा कि हम गलतियां कहाँ कर रहे हैं, उसको सुधार कर करके आप इन चीजों को परफेक्ट करेंगे। तो ये ऐसे मानने वाले व्यक्ति थे। लेखिका बताती हैं कि एक दिन वह मटिया महल के गदैया महल्ले मोहल्ले की तरफ निकली तो एक अंधेरी व मामूली सी दुकान पर आटे का ढेर सनते देखा देखकर उसे कुछ जानने का मन हुआ। अब वो जा रही थी, कहने का मतलब कि वो एक टहलने निकली, जा ही रही थी। कहाँ पर थी वो? मटिया महल के गदवे मोहल्ले में। अब उस मोहल्ले में जब वो जाती हैं तो देखती हैं कि एक जगह बहुत सारा आटा जो है गूंदा जा रहा है, बनाया जा रहा है, आटा का ढेर सन रहा था। अब उन्होंने कहा कि आखिर ये क्यों हो रहा है ऐसा, तो उनको जानने की इच्छा हुई। पूछताछ करने पर पता चला कि ये खानदानी नानबाई मिया नसरुद्दीन की दुकान है। किसकी है? खानदानी नानबाई। अब देखिए यहाँ पर चीज उनके नाम के आगे ये चीज जुड़ी हुई है, खाली मिया नसरुद्दीन उनका नाम नहीं, क्या नाम है उनका? खानदानी नानबाई मिया नसरुद्दीन। तो ये पूरा उनका नेम है, मतलब कि उन्होंने अपने हुनर, अपने पेशे को अपने नाम के साथ जोड़ा हुआ है। छप्पन किस्म की रोटियां बनाने के लिए मशहूर हैं। छप्पन मतलब 56 तरह की रोटियां बनाने में वो मशहूर हैं। वो इतनी तरह की नानें बना लेते हैं। मियां चारपाई पर बैठे बीड़ी पी रहे थे। अब जब उनके बारे में जानने की उनकी इच्छा हुई, पूछे तो वहां तक पहुंच गई। कहां तक? जहां पर मिया नसरुद्दीन खुद थे। गए तो बैठे, देखा कि वो एक चारपाई पर बैठे हुए हैं और बीड़ी पी रहे हैं। उनके चेहरे पर अनुभव और आंखों में चुस्ती व माथे पर कारीगरी के तेवर थे। अब देखिए यहां पर हमने आपको ये लाइन बहुत ही अच्छी आपको ये बताई जा रही है, शब्द चित्र, जो अभी हमने आपको बताया ना, शब्द चित्र बनाना। अब जब कोई चित्र बनाया जाता है तो किसी व्यक्ति के चेहरे पर झुर्रियां दिखाई, अगर वो व्यक्ति बुजुर्ग है तो उसको झुर्रियां दिखाई जाएंगी, तेज है तो वो भी आपको पेंसिल में शेडिंग के माध्यम से बताई जाती है जब हम कोई चित्र बनाते हैं। लेकिन यहाँ शब्दों के माध्यम से जो चित्र प्रस्तुत करने की बात की गई है वो इस लाइन से बहुत अच्छे समझ में आ रहा है। क्या दिया? अनुभव, अनुभव आंखों में, चेहरे पर अनुभव है। अब उनका चेहरा कैसा बताया गया है? अनुभव वाला होता है। किसी चीज को देख के नहीं, ये ऐसा नहीं ऐसा होना चाहिए, ये चेहरे के हाव भाव से पता चलता है। आंखों में चुस्ती है कि मतलब काम की अगर तैयारी हो रही है तो उनकी आंखें चारों तरफ घूम रही हैं कि ये काम सही हो रहा है कि नहीं हो रहा है, भट्टी ठीक से लग रही है, आटा सही गूंद रहा है कि नहीं गूंद रहा, उसकी लोइयां ठीक बन रही है कि नहीं बन रही। तो ये उनकी आंखों की चुस्ती हर तरफ दौड़ रही थी, ये उनके आंखों से पता चल रहा था।
माथे पर कारीगरी के तेवर थे। माथे पर, अब माथे पर कोई चीज गलत होती है तो हम लोग ऐसे करके ऐसे बन जाता है ना, तो ये तेवर बार बार बदलते थे। अगर कोई चीज अच्छी है तो चेहरा चिकना हो जाता, अगर कोई खराब है तो माथे पे गुस्सा आ जाता। तो ये तेवर बार बार बदलते थे। तो इनके बदलने के कारण क्या हो रहा था कि चेहरे के हाव भाव बार बार बदल रहे थे। तो ये शब्द चित्र इस माध्यम से बहुत अच्छे हमारे सामने लेकर आया है, जो हमने आपको भी बताया था कि एक शब्द चित्र है। नेक्स्ट है, लेखिका के प्रश्न पूछने की बात पर उन्होंने अखबारों पर व्यंग किया। लेखिका ने पूछा, उनसे प्रश्न पूछा कि आप क्या, कैसे आपने ये सीखा, या जो कुछ भी उन्होंने प्रश्न, पहला प्रश्न पूछा तो उन्होंने बोला क्या आप कोई अखबार की तरफ से आई हैं? अखबार वाले तो खाली कुरेदते रहते हैं, जहां मजा मिल जाए वहां घुस जाते हैं। तो इस तरीके से व्यंग उन्होंने किया। वे अखबार बनाने वाले व पढ़ने वाले दोनों को निठल्ला समझते थे, मतलब जिसके पास खाली समय है वो बैठ के अखबार पढ़ ले, ऐसा व्यक्ति बेकार है। ये समझना किनका था? मिया नसरुद्दीन का। लेखिका ने प्रश्न पूछा कि आपने इतनी तरह की रोटियां बनाने का गुण कहां से सीखा? उन्होंने बेपरवाही से जवाब दिया कि यह उनका खानदानी पेशा है। उनके वालिद मियां बरकत शाही नानबाई थे और उनके दादा आला नानबाई मियां कल्लन थे। उन्हें खानदानी शान का एहसास करते हुए बताया कि उन्होंने यह काम अपने पिता से सीखा। तो अब उन्होंने बता दिया कि भाई अखबार है, अखबार निठल्ले लोग ही पढ़ते हैं। तो उन्होंने अब दूसरा सवाल पूछा लेखिका ने कि आखिर आपने इतनी तरह की नान बनाना सीखा कैसे? अब उनका बोलना था कि उन्होंने अपने खानदान मन को गिनाया कि हमारे दादाजी ये थे, पिताजी ये थे, कि सभी खानदानी नान बनाते आए हैं, खाली हम ही नान नहीं बना रहे, हमारे पिताजी, दादा मरहूम, उनके भी दादा मरहूम, सभी नान बनाते रहे। उनके नाम गिनाए और बताया कि हमने ये हुनर अपने पिता से सीखा है। नसरुद्दीन ने बताया कि हमने यह सब मेहनत से सीखा है। जिस तरह बच्चा पहले अलिफ से शुरू होकर आगे बढ़ता है या फिर कच्ची पक्की दूसरी से होते हुए ऊंची जमात में पहुंचता है, उसी तरह हमने भी छोटे-छोटे काम, बर्तन धोना, भट्टी बनाना, भट्टी को आंच देना आदि करके ये हुनर पाया है। तालीम की तालीम भी बड़ी चीज होती है। अब देखिए, इन्होंने इस पैरा में बहुत बड़ी बात कही है, इसको समझना है हमको क्या चीज। उन्होंने क्या बोला कि हमने ये जो नान है ये अपने दम पे, मतलब मेहनत करके सीखी है, ये नहीं कि हमको मिल गई सौगात में तो हमने ले ली, ऐसा नहीं था। जिस तरीके से एक छोटा बच्चा अलिफ, अलिफ का मतलब यहां से है आ से, छोटा आ बनाने से शुरू करता है और धीरे धीरे आगे बढ़ता है, और या कक्षाएं पहले कच्ची, फिर पक्की, फिर पहली, फिर दूसरी, यानी कि जैसे आजकल है nursery, KG one, KG two, फिर फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, तो एक एक करके बच्चा आगे बढ़ता है। उसी तरीके से हमने भी इसी तरीके से एक एक चीज आगे बनाई है। भट्टी बनाई हमने अपने हाथों से, मिट्टी सानी, भट्टी बनाई, भट्टी को आंच दी, आंच कितनी ज्यादा होनी चाहिए, कितनी कम होनी चाहिए, कैसे करना, तो हर एक चीज हमने शुरू से सीखी। ये नहीं कि सिर्फ आटा गूंदने से हमने शुरू कर दी। भाई आटा गूंद तो जाएगा, बनेगा तो भट्टी में, भट्टी की आंच कैसी होनी चाहिए ये भी नानबाई को पता होना चाहिए। तो ये बहुत बड़ी बात इससे है कि हम मेहनत करके अगर आगे बढ़े तो हमको क्या होता है ना कि हम आसपास की चीजें के साथ अनुभव करते हुए हर एक चीज सीखते हुए चलते हैं। तो यही चीज इस पैरा में बताई गई है। तो साथ में एक लाइन दी गई है, तालीम की भी तालीम बड़ी चीज होती है। मतलब हम अगर कोई चीज सीखने जा रहे हैं, अब जैसे छोटा सा एग्जाम्पल हम आपको देते हैं कि बच्चा स्कूल जा रहा है लिखने पढ़ने के लिए, लेकिन उसको स्कूल भेजने से पहले उसकी तैयारी उसके घर में शुरू हो जाती है कि बेटा सुबह जल्दी उठना है, जल्दी फ्रेश होना है, आपको अच्छे से खाना है, कैसे बैठना है, कैसे दूसरों से बात करनी है, ये सारी तालीम घर पे से शुरू हो जाती है स्कूल में जाने से पहले। तो ये क्या हुआ, तालीम लेना, यानी कि स्कूल जाकर पढ़ाई यानी तालीम लेने से पहले की जो तालीम है वो घर पे दी गई। वही तालीम यहाँ पर मिया नसरुद्दीन ने नान बनाने से पहले उन्होंने भट्टी के लिए मिट्टी सानना शुरू किया, पहले भट्टी बनाई जिसमें नान बननी थी। तो ये बहुत बड़ी बात उन्होंने इसके माध्यम से समझाई हमको। खानदान के नाम पर वे गर्व से फूल उठते हैं। खानदान मतलब अपने खानदान के बारे में, क्योंकि इतना बड़ा खानदान वो बोलते हैं कि बहुत पीढ़ियों से नान बनाते चले आ रहे हैं। उन्होंने बताया कि एक बार बादशाह सलामत ने उनके बुजुर्गों से कहा कि ऐसी चीज बनाओ जो आग से न पके न पानी से बने। उन्होंने ऐसी चीज बनाई और बादशाह को खूब पसंद आई। वे बड़ाई करते हैं कि खानदानी नानबाई कुएं में भी रोटी पका सकता है। लेखिका ने इस कहावत की सच्चाई पर प्रश्न चिन्ह लगाया तो वो भड़क उठे। लेखिका जानना चाहती थी कि उनके बुजुर्ग किस बादशाह के यहाँ काम करते थे। अब उनका स्वर बदल गया। वे बादशाह का नाम स्वयं भी नहीं जानते थे। वे इधर उधर की बातें करने लगे। अंत में खींच कर बोले, आपको कौन सा उस बादशाह के नाम चिट्ठी पत्री भेजनी है। अब खानदान पे उनके बड़ा गर्व था, तो एक बार बताते हैं कि एक बादशाह ने उनके खानदान में किसी व्यक्ति को बोला कि कोई ऐसी चीज बता बनाओ जो ना आग में पके और ना ही पानी से बने। तो तुम ऐसी कोई तो ऐसी ही कोई चीज उनको बनाकर पेश करी गई। भाई इनके खानदान वालों ने इनको पेश करी। अब पेश बादशाह बहुत खुश हो गए। तो यही चीज उन्होंने बोला कि अगर खानदानी नान भाई अगर उसे किसी कुएं में भी खड़ा कर दो तो वो वहां पर भी नान बना सकता है।
तो अब लेखिका ने ऐसे एक प्रश्न पूछ लिया कि आखिर आपके बुजुर्ग खानदान जो वालिद वगैरह मियाँ वगैरह हैं, जहाँ किस बादशाह के यहाँ काम करते थे पुरखे, तो ये बात पूछती थी लेखिका, इसके साथ ही वो बहुत तेज गर्म हो जाते हैं, भड़क जाते हैं। क्यों भड़क जाते हैं? क्योंकि बादशाह का नाम वो खुद भी नहीं जानते थे। तो वो इस प्रश्न के साथ ही वो इधर उधर देखते हैं, उनको नहीं पता, अंत में खींच के बोल देते हैं बादशाह का नाम आपको क्या करना है, आपको बादशाह के नाम चिट्ठी पत्री लिखनी है। इस तरीके से कह के वो भड़क उठते हैं लेखिका के ऊपर। लेखिका ने पीछा छुड़ाने की गरज से गरज से उन्होंने बब्बन मियां को भट्टी सुलगाने का आदेश दिया। लेखिका ने उनके बारे में पूछा तो उन्होंने कहा कि वे उन्हें मजदूरी देते हैं। अब लेखिका की इस प्रश्न से वो पीछा छुड़ाना चाहते थे, तो पीछा छुड़ाने के लिए उन्होंने क्या किया, तो उनका एक व्यक्ति था बब्बन, उसको वो जोर से डांट के चिल्लाने लगे कि भट्टी सुलगाओ भाई, नान बनानी है। तो इस बात से बच गए, बादशाह वाली बात से वो बच गए। तो लेखिका ने फिर पूछा ये बब्बन मियाँ कौन है, तो बताया कि बब्बन मियाँ को वो मजदूरी देते हैं, अपने काम पर उन्होंने रखा हुआ है। लेखिका ने रोटियों की किस्से किस्में जानने की इच्छा जताई तो उन्होंने फटाफट नाम गिना दिए। जब उन्होंने पूछा कि कौन कौन सी तरह की आप देते हैं, तो उन्होंने फटाफट नाम लेना शुरू कर दिया। फिर तुनक कर बोले तुनकी पापड़ से ज्यादा महीन होती है। फिर जब नाम गिना रहे थे तो इसी बीच में वो एक नाम आया तुनकी, तो बोले तुनकी जो रो, रोटी होती है वो इतनी पतली होती है जितनी उससे पापड़ भी होती है ना, पापड़ से भी पतली वो रोटी बनती है। फिर वे यादों में खो गए और कहने लगे अब समय बदल गया है, अब खाना खाने पकाने का शौक पहले की तरह नहीं रह गया और ना अब कदर करने वाले, अब तो भारी और मोटी तंदूरी रोटी का बोलबाला है, हर व्यक्ति जल्दी में है। तब उन्होंने ये बताया कि भाई रोटी इतने तरह की होती है, नाम गिनाया शादी, उन्होंने बताया कि तुनकी जो होती है वो पापड़ से भी महीन होती है, पापड़ कितना पतला होता है उससे भी महीन होती है तुनकी रोटी। अब ये साथ के साथ इसके साथ ही वो यादों में खो गए, बताने लगे कि भाई अब लोगों के पास इतना समय नहीं है, अब तो खाली लोग जल्दी जल्दी में रहते हैं, चीजों को बताना करने का नहीं है, अब खाली वो मोटी मोटी जो है तंदूरी रोटी का ही नाम बोलबाला रह गया, अब आजकल इतनी रोटियां कौन खाता है, कहाँ खाता है। तो इस तरीके से इस पार्ट को हमने यहाँ पर खत्म किया। तो इस पार्ट में हमने देखा कि खानदानी नानबाई मिया नसरुद्दीन के बारे में हमको बताया गया है, किस तरीके से शब्द चित्र खोला खींचा पूरा कृष्णा सोमवती जी ने। अब इसी पे आधारित जो प्रश्न है वो हम अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। Thank you, bye bye.